हाय गाइस, मैं पूजा आप सभी का अपने YouTube channel ladybird education में स्वागत करती हूँ। मैं अपने इस वीडियो में NCERT की सीरीज़ लेकर के आई हूँ। ऐसे तो NCERT की बुक्स काफ़ी इजी होती है, आसानी से पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं, पर फिर भी हमें से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, जब मैंने अपने काफ़ी दोस्तों से बात की तो उन्हें उन्होंने कहा कि बुक्स तो इजी होती हैं, लेकिन इतना लगता है बहुत लंबा सिलेबस है, सिक्स टू ट्वेल्व किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम में प्रिपरेशन NCERT की करने से एक लंबा समय लग जाता है, करीब दो साल लग जाते हैं हमें तो NCERT पढ़ने में, तीन साल लग जाते हैं। बहुत से स्टूडेंट ने ऐसा कहा कि हमें साल साल भर लग जाते हैं NCERT पढ़ने में। हमने पहले बहुत सारी कॉम्पिटिटिव जनरल नॉलेज की बुक्स पढ़ी, लेकिन बाद में जब एग्ज़ाम में गए और वहाँ पे जब रेफरेंस हमने देखा तो काफ़ी बेसिक ऐसे क्वेश्चन थे कि जो कि NCERT से पूछे जाते हैं, और सारे जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के बुक्स हैं वो उनका बेस जो है वो NCERT ही है। और हम हम डायरेक्ट क्या करते हैं ना, जब हम किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं तो हम डायरेक्ट एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के बहुत सारे बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं, हम वो ख़रीदते हैं और उसे बस कहीं से भी पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। उससे होता क्या है कि हमें कुछ तुक्केबाजी में क्वेश्चन में हमारे क्वेश्चंस तो आ जाते हैं एग्ज़ाम्स में, लेकिन एक जो सीरीज़ वे में हम पढ़ते हैं उससे जो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, तो अगर कुछ क्वेश्चन के आंसर हमें नहीं भी आ रहे हैं तो भी हम एलिमिनेटिंग मेथड से उसको सॉल्व कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, और कॉन्सेप्ट क्लियर सिर्फ और सिर्फ NCERT की बुक से हो सकता है, चाहे वो हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी की जीके जी जीके की बुक हो या फिर जीएस के लिए आपकी साइंस की बुक हो। तो हालांकि हर एक सब्जेक्ट पे मार्केट में रेफरेंस बुक काफ़ी सारी अवेलेबल है, अच्छे अच्छे राइटर्स की बुक अवेलेबल है, लेकिन वो तभी हेल्पफुल हैं जबकि आप NCERT से अपना बेसिक मजबूत कर लेते हैं। और इसी सीरीज़ में आशा करती हूँ कि मेरी ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ladybird education. और मैं आगे भी आप लोगों के लिए इस सीरीज़ में कई सारी वीडियोस लेकर के आऊँगी, पूरे NCERT के सारे टॉपिक्स लेकर के आऊँगी। आज हम लोग अपने इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं क्लास सिक्स की ज्योग्राफी की चैप्टर फर्स्ट। मैं छोटे-छोटे वीडियोस बनाऊंगी, ज़्यादा लंबे वीडियोस नहीं होंगे, क्योंकि ज़्यादा लंबे वीडियोस क्या होते हैं, देखते-देखते बोर हो जाते हैं। तो इसलिए छोटे वीडियोस में जो हमारा डेटा कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए। मैं सारी पूरी किताब को उठा करके नहीं लाई हूँ, सिर्फ पॉइंट वाइज मैं उतने ही चीज़ों को लेकर के आई हूँ कि NCERT की छठी क्लास की किताब में चैप्टर वन में कितने सारे पॉइंट ऐसे हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं, जिनसे क्वेश्चन आ सकते हैं। अगर आप देखें तो सिक्स टू ट्वेल्व तक की इतनी सारी बुक्स है, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, साइंस, लेकिन अगर उनके कहानी और स्टोरी टेलिंग जो कॉन्सेप्ट है उसको हटा दिया जाए तो वो बुक अगर वो दस हज़ार पन्नों की टोटल किताब है तो वो पाँच सौ से छः सौ पेज में सिमट जाएगी और उसमें भी बहुत कम ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कि छूटेंगे, सब के सब आ जाएंगे उसी में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्लास सिक्स की ज्योग्राफी का चैप्टर सिक्स। जैसे कि मैंने डिटेल में यहाँ पे किताब से छांट करके चीज़ों को लिखा हुआ है और आप देख पाएंगे कि मैंने ज्योग्राफी की सिक्स क्लास के यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसमें छः सात चैप्टर हैं कुल आपके। और पहला चैप्टर है हमारा समाज विविधता से भरा हुआ, इसको हम आज पढ़ने जा रहे हैं। हमारा समाज विविधता से भरा हुआ, इसमें कुल छः पार्ट में बटा हुआ है। ये पहला पार्ट देख सकते हैं आप, भौगोलिक विविधता। इसमें बताया गया है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो भारत का कुल क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। भारत की चारों सीमाओं को बताया गया। इसके साथ ही मेघालय के मासिन राम को छठी की क्लास में जो है उल्लेख किया गया है। अब आते हैं हम हमारे दूसरे टॉपिक पे जो इस चैप्टर में डील किया गया है कि इसमें बताया गया है धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विविधता। इसके अंतर्गत हमें इस किताब में बताया गया है कि हिंदू, सिख, जैन, बुद्धिज़्म, इन सारे धर्मों का जो उद्भव है वो भारत में हुआ है। आ, सारे इनमें से कई धर्म जो है कई पंथों में विभाजित है, जैसे इस्लाम धर्म शिया और सुन्नी पंथ में, सिख धर्म नामधारी निरंकारी में, जैन धर्म दिगंबर श्वेतांबर में, बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में, हिंदू के वेद, पुराण, उपनिषद, महाभारत, रामायण की चर्चा इसमें की गई है। कुरान शरीफ, बाइबल, गुरु ग्रंथ साहिब सिखों का है, आगम सूत्र जैनियों का है। ये आगम सूत्र के बारे में जै, जैनियों की पुस्तक के बारे में कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया है। उसी तरह से त्रिपिटक, बौद्ध धर्म का जो धर्म ग्रंथ है त्रिपिटक, उसके बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। जैन अवस्था पारसियों का ग्रंथ है, इसके बारे में कई क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इनमें सिर्फ वही टॉपिक्स डील किए गए हैं और वही लाइन मैंने यहाँ पे लिखा है जो कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एग्जैक्टली की वर्ड्स को लेकर के हम पूरी की पूरी कहानी बना करके किताब को पढ़ सकते हैं और बहुत इजी वे में उसको समझ सकते हैं। अगर देखा जाए तो छठी क्लास की बुक बहुत ही पतली सी है और उसको हम एक दिन में ख़त्म कर सकते हैं इस तरह से कीवर्ड्स बना करके। और हम कहानी की तरह इसको पढ़ेंगे, हमें पढ़ने में भी बहुत मज़ा आएगा और याद भी होगा बहुत जल्दी, और हमें उसको कोई रटना नहीं है। और मेरे इस वीडियो के बाद अगर आप NCERT की बुक जा कर के पढ़ते हैं तो आपको बहुत ईजी लगेगा। और उसके बाद अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के रेफरेंस बुक्स को पढ़ते हैं तो वो गारंटी है कि आपको वो याद होना है। अगर दस सवाल आप पढ़ते हैं तो उसमें आठ से नौ आपको याद रहेंगे।
एक आध छूटेगा, फिर धीरे धीरे प्रैक्टिस करने पर वो भी बहुत क्लियर हो जाएगा, इजी हो जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा बर्डन फील नहीं होगा कि मुझे इतना सारा पढ़ना है। उसके बाद इस चैप्टर में बताया गया है कि विभिन्न राज्यों में अलग-अलग नृत्य हैं, जैसे कि कुछ फेमस नृत्य हैं जिससे कि फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन आते हैं। आ, पहले भी आते थे, यूपीएससी से लेकर के स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, आपके रेलवे एसएससी, जितने भी एग्ज़ाम्स हैं इसमें ये क्वेश्चंस एकदम फ्रीक्वेंटली पूछे गए हैं। बिहू आसाम का है लोक नृत्य, गरबा डांडिया गुजरात का है, केरल का मोहिनीअट्टम कथकली है, ओडिशा का ओडिसी है, भांगड़ा है पंजाब का, मणिपुर का मणि मणिपुरी भरतनाट्यम है, तमिलनाडु का कथक है, यूपी का, नागालैंड का चांगलो है। ये चांगलो थोड़ा अलग सा नया वर्ड आ रहा है, तो हम देखेंगे कि हमें ये सारे हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। तो क्या होता है ना कि ये बचपन से हम सुन रहे हैं तो हमारे कानों के इसकी आदत हो गई है, और हम एक बार पढ़ेंगे, दूसरी बार पढ़ेंगे तो हमें हम ये हैबिट्यूटेड हो जाएंगे, हमें याद हो जाएगा। और ये एक नया वर्ड है चांगलो, तो चांगलो को हम एक बार थोड़ा गौर फरमा लेंगे, उस पर एक सेकंड ज़्यादा समय ले लेंगे, एक पॉज ले लेंगे, तो वो हमारे माइंड में आ, सेट हो जाएगा। उसके बाद तीसरा टॉपिक जो इस चैप्टर में डील किया गया है, खान पान में विविधता। जैसे कि हमारा देश जो है वो हर सौ किलोमीटर के बाद जो है उसमें विविधताएं देखने को मिलती है, या कह सकते हैं कि हर 10 से 20 किलोमीटर में जो है विविधताएं देखने को मिलती है। तो हर 10 से 20, 25, 50 किलोमीटर में आपको अलग-अलग तरह का पहनावा, खान पान, भाषाएं, बोलियां, जो कि जैसे हिंदी ही है, 18 से 20 22 तरह की हिंदी बोली जाती है, अवधी, मगधी, मैगई, बहुत सारी है जो कि हिंदियाँ बोली जाती है, तो उसको बोली कहते हैं हम सर। वो छोटे-छोटे जगहों पे, छोटे-छोटे इंटरवल पे चेंज होती रहती हैं। तो उसी तरह से भाषाएं, ऐसे तो हमारे संविधान में आ, कुछ ही भाषाओं का उल्लेख है, कुल 22 भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में, लेकिन जो है जगह-जगह थोड़ी-थोड़ी दूरी पे हमारे पूरे भारतवर्ष की ही ये विविधता है, बाकी और किसी देश में इतनी विविधताएं आपको नहीं मिलेंगी। भाषाई विविधता, आगे इस अध्याय में चर्चा किया गया है भाषा की विविधता। बिरानवे संविधान संशोधन की चर्चा की गई है। आठवीं अनुसूची में जिन 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। इसमें है असमिया, बंगला, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिसी, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु तथा उर्दू। आपका आठवीं अनुसूची में बॉडमास कह के बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली पहले 18 भाषाएं थी, उसके बाद 4 भाषाओं को उसमें ऐड किया गया आठवीं अनुसूची में। आ, तो इसके बारे में हम विस्तृत चर्चा जो है आगे आने वाले समय में करेंगे।
परिधान में विविधता, जम्मू कश्मीर में जैसे कि विशेष रूप से ऐसे तो सलवार, कुर्ता, साड़ी ये सारी चीज़ों की चर्चाएँ हम जानते ही हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर में फिरन, मिज़ोरम में पुवानचेई, इस तरह के कुछ नए वर्ड्स हैं। तो इनमें हम एक पॉज लेंगे, एक ब्रेक लेंगे ताकि ये हमारे माइंड में सेट हो जाए। और चूँकि ये नया वर्ड है तो हमें एक, जब भी हम यहाँ आएंगे तो थोड़ा सा हम रुकेंगे और ताकि वो हमारे माइंड में सेट हो जाए। दो तीन बार उसको बोल लेंगे ताकि हम अभ्यस्त हो जाएं। उसके बाद आर्थिक विविधता। आर्थिक विविधता में इस चैप्टर में चर्चा किया गया है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पे विभिन्न प्रकार की आजीविकाओं को अपनाया जाता है, जैसे कृषि, पशुपालन, बकरी मुर्गी पालन है, या रेशम की खेती है, या कहीं पे आपका छोटे-छोटे गैर सरकारी सरकारी संस्थाओं में लोग काम कर रहे हैं। तो इस तरह से बहुत सारी आर्थिक प्रकार की विविधताएँ देखी जाती है आर्थिक स्तर पर, जिसका कि उपयोग लोग अपनी आजीविका का जीविकोपार्जन करने में करते हैं। अंत में इस चैप्टर में बताया गया है विविधता में एकता। अंत में हमारे भारत में इतनी सारी विविधताएं होने के बावजूद हमारा भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, राष्ट्र है, और इसी का कॉन्सेप्ट लास्ट में समझाया गया है, विविधता में एकता। तो जैसा कि हमने देखा कि बहुत शॉर्टकट में ये पूरा चैप्टर क्लियर हो गया, इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। इतने सारे कीवर्ड्स हैं, अगर हम इन कीवर्ड्स को चार पांच बार पढ़ लेते हैं तो हम बचपन से इन चीज़ों को पढ़ते आ रहे हैं, कोई नया नहीं है, कोई स्पेशल अचानक से नहीं आ रहा है। हम ट्वेल्थ तक की जो बुक्स पढ़ते हैं उन्हीं का उपयोग, उन्हीं के वर्ड्स जो होते हैं परीक्षाओं में यूज़ होते हैं। अगर हम देखेंगे कि हम ट्वेल्थ तक के बुक्स को ईजी वे में पढ़ लेते हैं तो बहुत आसानी से हम सॉल्व कर सकते हैं, और या नहीं तो एक एक लेयर, क्योंकि एग्ज़ाम समय दर समय जो है टफ होते जा रहा है तो क्वेश्चन डीप लेयर से पूछे जाते हैं। तो क्योंकि NCERT बेसिक बुक है, अगर हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है तो हम उनको भी डील कर सकते हैं एलिमिनेशन मेथड से। आशा है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और आगे मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू करूं तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं और आपके लिए इस तरह के वीडियोस लेकर के आऊँ। और अगर कोई कमियां होगी तो वो भी ज़रूर बताइएगा, उन्हें मैं दूर करने का प्रयास करूँगी।